महंगाई की मार जेल रहे जनता की जेबू पर एक बार फिर असर पढ़ने बाला है सोमबार से महंगाई की मार में लोगों के कहीं आसू न निकल जाए ऐसा हम इसले कह रहे हैं क्योंकि महंगाई एक बार फिर लोगों को जटका देने वाली है लोगों को सोमबार से कई चीजों पर पहले के मुकाबले ज्यादा GST चुकाना होगा दरसल वित्यमंत्री निर्मिला सीता रवन की अध्यक्षिता में GST काउंसिल की बैठक होई इस बैठक के बाद सरकार ने कई प्रोडक्ट और सर्विसेज पर टेक्स के रेट में काफी बदलाव कर दिया है जिससे जंता को आज से कई सारे समान पर ज्यादा GST चुकाना होगा इसमें वो समान भी शामिल हैं जिस पर पहले 0 GST था GST काउंसिल का फैसला लागो होने के बाद सोमबार से कई खादे वस्तुएं महंगी हो जाएंगी इनमें पहले से पैक लेवल वाले खादे पदार्थ जैसे आटा पनीर और दही शामिल हैं इस पर अब 5 प्रतिशत GST देना होगा इसके साथ ही 5,000 रुपे से ज़्यादा किरायवाले अस्पताल के कमरों पर भी GST देना होगा इसके लावा 1,000 रुपे प्रतिदिन से कम किरायवाले होटल कमरों पर 12 प्रतिशत की दर से GST लागो हुई है चले ज़रा आपको बताते हैं कि इनके इन चीजों की GST को बढ़ाया गया है प्रिंटिंग, ड्रॉइंग, इंक, धारदार चाकू, कागस काटने वाला चाकू, पैंसिर शापनर, LED लैम्प, ड्रॉइंग और मार्किंग करने वाले उत्पादों पर कर कि दरें बढ़ा कर 18 प्रतिशत कर दी गई है सौर वाटर हीटर पर अब 12 प्रतिशत GST लगेगा जबकि पहले 5 प्रतिशत कर लगता था सडक, पूल, रेलवे, मेट्रो, अपसिष्ट, शोधन, सैयंत्र और शवदाह, ग्रिह के लिए जारी होने वाले कारे अनुबंधों पर अब 18 प्रतिशत GST लगेगा जो अब तक 12 प्रतिशत था हाला कि खुले में बिखने वाले, बिना ब्रांड वाले उत्पादों पर GST छूट जारी रहेगी तो वहीं रोज मर्रा की 10 चीज़ें महंगी हो गई हैं जैसे दही, लसी और छाच पर 5 प्रतिशत GST है पनीर पर 5 फिजदी GST है सभी तरह के गुड, खांडसारी शूगर, नैचरल हनी, मुर्मुरे, चूडा, छैना मुर्की, चावल, गेहू, जो, राई, आटा सभी पर 5 प्रतिशत GST है टेंडर कोकुनट वाटर पर भी 5 प्रतिशत GST है आपको बता दे कि महंगाई को लेकर कॉंग्रिस ने मोधी सरकार पर हमला बोला है देश की जनता पर एक और महंगाई की मार के बाद विपक्ष ने सरकार को आड़े हाथो लिया है कॉंग्रिस नितार अरदीप सुर्जिवाला ने कहा कि मोधी सरकार में चाहे सावन हो या सोमवार रोज महंगाई का नया प्रहार मैं कॉंग्रिस नितार जैराम रमेश ने कहा विशगुरू का दावा सब चंगासी, हकीकत सब महंगासी वित्यमंति निर्मला सीता रमण की अध्यक्षिता में हुई GST काउंसिल की बैठक के बाद अब देखना ये है कि देश के बाजार और लोगों की जेबू पर क्या असर देखने को मिलता है वीडियो डेस्क अमरुजाला डाट कॉम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें